सब्सक्राइब कीजिए Royalteacher को एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए। सरकारी स्कूलों में कम्प्यूटर टीचर की नियमित भर्ती के लिए सरकार हुई सहमत। साथ ही स्कूलों में बिजली तक नहीं, कैसे लगेगी ऑनलाइन हाजिरी? जी हाँ साथियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Shaladarpan पर स्कूल में टीचर्स का काम बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, इतना ज़्यादा बढ़ चुका है कि उसके लिए एक अलग से परमानेंट टीचर की आवश्यकता महसूस की जाने लगी है। तो इसी कड़ी में दोस्तों सरकार, राज्य सरकार भी इसमें इस बात से सहमत है कि स्कूल में एक कम्प्यूटर टीचर होनी आवश्यक है। कम्प्यूटर टीचर की भर्ती के लिए सरकार सहमत हो चुकी है। दूसरी तरफ सरकार ने अब हाजिरी भी ऑनलाइन लगाना शुरू कर दिया है, इस बात को आप भली भांति जानते हैं। तो क्या है पूरी खबर दिखाते हैं आपको। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मोतीलाल कनौजिया और आप देख रहे हैं Royalteacher. चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो और बताते हैं आपको पूरी खबर। तो दोस्तों पहले बात कर लेते हैं कम्प्यूटर टीचर की भर्ती से संबंधित। सरकारी स्कूलों में कम्प्यूटर टीचर की नियमित भर्ती के लिए सरकार हुई सहमत। प्रदेश भर के 14,200 माध्यमिक व उच्च माध्यमिक स्कूलों में कम्प्यूटर टीचर की नियमित भर्तियां नहीं होने के मामले में राज्य की स्कूल शिक्षा सचिव मंजू राजपाल ने शुक्रवार को हाईकोर्ट में आश्वासन दिया कि सरकार नियमित भर्ती के लिए सहमत है। पूर्व में भी शिक्षा विभाग ने अलग से कम्प्यूटर टीचर की भर्ती के लिए वित्त विभाग को प्रस्ताव भेजा था, लेकिन वित्त विभाग से मंजूरी नहीं दी गई थी। सरकार के स्तर पर कम्प्यूटर टीचर की भर्ती अलग से करने पर सहमति बन गई है और आगामी बजट में कम्प्यूटर टीचर की भर्ती के प्रस्ताव को भेज दिया जाएगा। सचिव के आश्वासन के बाद जस्टिस संगीत राज लोढ़ा व इंद्रजीत सिंह के मामले की सुनवाई बजट के बाद 17 मार्च को तय की और आदेश की एक कॉपी एसीएस फाइनेंस को भेजने का निर्देश दिया। अदालत ने यह निर्देश डॉक्टर चेतना यादव की जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए दिया। तो दोस्तों इस खबर को देखकर आप भी जान गए होंगे कि सरकारी विद्यालय में कम्प्यूटर टीचर की भर्ती होगी, लेकिन कब होगी इस बारे में कोई स्पष्ट निर्देश नहीं है। फिलहाल वित्त विभाग से जब भी मंजूरी मिलती है तो स्कूल में कम्प्यूटर टीचर की भर्ती की जाएगी। तो आप सभी जानते हैं कंप्यूटर की टीचर की कितनी आवश्यकता है और काम कितना बढ़ा दिया गया है। अब बात करते हैं उपस्थिति के बारे में। ये देखिए दोस्तों, स्कूलों में बिजली तक नहीं, कैसे लगेगी ऑनलाइन हाजिरी? आनंद फानन में शुरू किए गए नवाचारों से उठने लगे विरोध के स्वर। बीकानेर की एक खबर है जो आपको दिखा रहा हूं मैं। आधे अधूरे संसाधनों के साथ आनंद फानन में शुरू की गई प्रदेश के सरकारी स्कूलों में ऑनलाइन हाजिरी की व्यवस्था में खामियां ही खामियां नजर आने लगी है। पहले ही दिन लाखों शिक्षकों की हाजिरी से जहां पोर्टल हांफने लगा, वहीं शनिवार को काफी प्रयास करने के बाद ऑनलाइन हाजिरी लग पाई। ऐसे में पीओ व संस्था प्रधान सुबह से ही इस काम में व्यस्त रहे। वहीं दूरस्थ स्कूलों की हाजिरी स्कूल की छुट्टी होने के बाद ऑनलाइन हो गई।
इस माह शिक्षा मंत्री यानी गत माह शिक्षा मंत्री ने बीकानेर संभाग के संस्था प्रधानों से सीधे संवाद के दौरान एक जनवरी से ऑनलाइन हाजिरी की व्यवस्था शुरू करने की घोषणा की थी। हालाँकि इसमें तकनीकी खामियों के कारण इसे एक पखवाड़े के बाद लागू किया जा सका, लेकिन अब भी कई खामियों के चलते संस्था प्रधान व शिक्षक परेशान हो रहे हैं और उनमें शिक्षा विभाग के प्रति रोष फैलने लगा है। दूसरी तरफ अगर बात की जाए तो मोबाइल बंद फिर हाजिरी कैसे, जहाँ एक तरफ शिक्षा विभाग ने स्कूलों में शिक्षकों व कर्मचारियों के स्कूल समय में मोबाइल चलाने पर प्रतिबंध लगा रखा है, वहीं दूसरी तरफ ऑनलाइन हाजिरी बिना मोबाइल चलाए कैसे संभव हो पाएगी, क्योंकि सर्वर धीमा चलने के कारण तुरंत उपस्थिति नहीं लग रही है। स्कूल शुरू होने के बाद भी शिक्षकों को मोबाइल से प्रयास करना होगा। दूसरी तरफ दोस्तों विरोध के जो स्वर उठने लगे हैं वो ये कह रहे हैं कि निदेशालय से हो इसकी शुरुआत। शिक्षा विभाग ने स्कूलों में शिक्षकों की ऑनलाइन उपस्थिति तो लागू कर दी, लेकिन इसकी शुरुआत निदेशालय से होनी चाहिए, क्योंकि निदेशालय सहित शिक्षा विभाग के सभी कार्यालयों में Shaladarpan पोर्टल क्रियाशील है। निदेशालय में प्रदेश भर से शिक्षक व शिक्षा अधिकारी किसी न किसी काम से पहुँचते हैं। ऑनलाइन उपस्थिति की व्यवस्था होने पर आने वाले कार्मिकों को संबंधित अधिकारी के बारे में जानकारी मिल सकती है कि वे सीट पर मिलेंगे या नहीं। शिक्षा विभाग में ही प्रयोग। राज बदलने के साथ काज बदलते हैं, लेकिन वर्तमान सरकार भी शिक्षा विभाग को प्रयोगशाला के रूप में काम ले रही है। यही कारण है कि बिना होमवर्क के ऑनलाइन हाजिरी की व्यवस्था लागू की गई है, जबकि इसकी सबसे अधिक आवश्यकता निदेशालय, संयुक्त निदेशक व डीओ कार्यालय में होती है। पहले मिले संसाधन फिर लागू हो नवाचार। प्रदेश के सैकड़ों प्राथमिक व उच्च प्राथमिक विद्यालय ऐसे हैं जहां अब तक बिजली की व्यवस्था नहीं है। ऐसे में उन स्कूलों में कंप्यूटर की उपलब्धता की कल्पना ही बेमानी है। ऐसे में बिना संसाधनों के शिक्षक अपनी उपस्थिति कैसे लगाएँगे? जानकारी के अनुसार प्रदेश में ऐसे अनेक स्कूल है जो काफी दूरस्थ ग्रामीण इलाकों में स्थित है और वहां मोबाइल का नेटवर्क भी टिब्बे पर खड़े होने के बाद आता है। चक्कों और ढाणियों में स्थित स्कूलों में यही स्थिति वर्तमान में देखने को मिल रही है। ऐसे में संस्था प्रधानों को अधीनस्थ शिक्षकों की हाजिरी लगाने के लिए क्या टिब्बे पर खड़े रहकर पहले नेटवर्क का इंतजार करना पड़ेगा और फिर हाजिरी लगानी पड़ेगी। संस्था प्रधानों का कहना है कि उन्हें आए दिन मीटिंगों में जाना पड़ता है। ऐसे में पीछे से कार्मिकों की ऑनलाइन उपस्थिति को वेरीफाई करना भूल जाएँ तो जिम्मेदारी उनकी रखी गई है जो व्यवहारिक नहीं है। दूसरी तरफ विरोध के जो स्वर उठने लगे हैं वो कह रहे हैं कि ऑनलाइन हाजिरी शुरू करना जल्दबाजी है। ये देखिए, राजस्थान राजपत्रित अधिकारी संघ विद्यालय शिक्षा के प्रांतीय महामंत्री मोहम्मद हारून का कहना है कि ऑनलाइन हाजिरी की व्यवस्था सीधे लागू करना जल्दबाजी है। अनेक ऐसे स्कूल हैं जहां बिजली तक नहीं है। स्कूल अनेक स्कूलों में मोबाइल नेटवर्क भी नहीं है। पहले स्कूलों में इसकी व्यवस्था कराई जाए और फिर योजनाबद्ध तरीके से उसे लागू किया जाना चाहिए।
रेसला के प्रदेश अध्यक्ष मोहन सिहाग का कहना है कि सरकार की योजना अच्छी है, लेकिन इसकी क्रियान्विति पहले विभाग के उच्च कार्यालयों से होनी चाहिए। दूसरी तरफ राजस्थान शिक्षक संघ शेखावत के प्रदेश मंत्री श्रवण पुरोहित व राजपत्र अधिकारी संघ के प्रांतीय संयुक्त महामंत्री कपिल भार्गव का कहना है कि Shaladarpan पोर्टल की मॉनिटरिंग निदेशालय से होती है। निदेशालय में प्रतिदिन सैकड़ों कार्मिक और दिन अधिकारी दूरस्थ स्थानों से आते हैं। पहले प्रारंभिक व माध्यमिक शिक्षा निदेशालय व अधीनस्थ कार्यालयों के अधिकारियों व अधिकार कर्मचारियों की ऑनलाइन हाजिरी की व्यवस्था लागू हो ताकि दूर से आने वाले कार्मिकों को परेशानी न हो। स्कूलों में ऑनलाइन हाजिरी व्यवस्था लागू करने से पहले संसाधनों की व्यवस्था करवाई जानी चाहिए। एक बार फिर विरोध के उठने लगे स्वर। गत सरकार के समय विद्यालय एकीकरण व समय वृद्धि को लेकर शिक्षकों ने सरकार के खिलाफ सड़कों पर उतरकर विरोध प्रदर्शन किया था। हालाँकि गत सरकार ने शिक्षकों की मांगों को नहीं माना, लेकिन वर्तमान सरकार ने विद्यालय समय में कुछ कमी करने के साथ ही एकीकरण में बंद हुई स्कूलों को खोलने की प्रक्रिया भी शुरू की है, परंतु ऑनलाइन उपस्थिति से शिक्षकों में रोष फैल रहा है। शिक्षक नेता किशोर पुरोहित का कहना है कि शिक्षक अपना कर्तव्य ईमानदारी से पूरा करते हैं। गत वर्षों के बोर्ड परीक्षा परिणाम इसके उदाहरण हैं। ऑनलाइन हाजिरी की व्यवस्था लागू कर सरकार शिक्षकों की ईमानदारी पर संदेह कर रही है, जो सही नहीं है। शिक्षक नेता मोडाराम कड़ेला का कहना है कि स्कूलों में पर्याप्त संसाधन नहीं है। सरकार को चाहिए कि पहले स्कूलों में ऑनलाइन हाजिरी के लिए पर्याप्त संसाधन मुहैया करवाए और फिर इसे पूरी तरह स्कूलों में लागू करे। तो दोस्तों ये थी आज की खबर कि एक तरफ तो सरकार कंप्यूटर शिक्षक लगाने को तैयार है, सहमत है, बस निदेशालय से या वित्त विभाग से मंजूरी मिलने की, मिलने का इंतजार है, और दूसरी तरफ शिक्षक इस बारे में रोष उत्पन्न कर रहे हैं कि ऑनलाइन हाजिरी की व्यवस्था निदेशालय से शुरू होनी चाहिए। तो दोस्तों ऐसी ही एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए वीडियो को कर दीजिए अभी से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। पास में आने वाले घंटी के बटन को जरूर दबाएँ।